हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr vikash baghel और मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल Ayurveda & Medicine में। दोस्तों आज हम जानेंगे सात बीमारियों के बारे में, यानी कि दोस्तों सात जो बीमारी हैं वो कुछ इस प्रकार है। इसमें सबसे पहले है चक्कर आना, सिर दर्द की प्रॉब्लम, बेहोशी होना, जी मिचलाना, नींद न आना, हिचकी और स्मरण शक्ति का कम हो जाना। इन सात बीमारी के बारे में दोस्तों हम जानेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा प्रमुख और मुख्य बीमारियाँ होती हैं जो दोस्तों हर किसी को प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। दोस्तों आज मैं आप सभी को इन सात बीमारियों को बताऊंगा और इन रोगों की उत्पत्ति किन कारणों से होती है, कौन-कौन से ऐसे लक्षण होते हैं जो इनके अंदर दिखाई देते हैं, साथ ही साथ कौन-कौन से treatment करके इनको कम या ख़त्म किया जा सकता है। दोस्तों अगर बात की जाए treatment की तो मैं आपको सभी प्रकार के treatment इस वीडियो में बताऊँगा। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप किस प्रकार के treatment जैसे कि घरेलू उपाय, होम्योपैथिक उपाय, आयुर्वेदिक उपाय, allopathic उपाय, बायोमेट्रिक उपाय, चुंबकीय चिकित्सा, acupressure चिकित्सा, इन सभी चिकित्साओं के बारे में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा। जितनी भी तमाम प्रकार की चिकित्सा दुनिया के अंदर अवेलेबल होती है उन सभी चिकित्साओं के बारे में आपको बताऊंगा कि आप कौन सी चिकित्सा करके कितनी जल्दी इस रोग को ख़त्म कर सकते हो। दोस्तों साथ ही साथ आप इस वीडियो में ये भी जानोगे कि ये दोस्तों नॉर्मल सी चिकित्सा होती हैं जिनको आप अपने घर पे अपना कर ही जल्दी ही ठीक कर सकते हो। ना तो आपका कोई इसमें पैसा लगेगा, ना ही आपको कोई ज़्यादा मेडिसिन खाने की इसमें ज़रूरत होगी। तो दोस्तों आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर दोस्तों आप सभी चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और bell icon को दबाएं ताकि न्यू वीडियो की notification आप सभी को मिल सके। चलिए दोस्तों जानते हैं सबसे पहले चक्कर आने की बीमारी क्या होती है और इसमें क्या-क्या इसमें रोग की उत्पत्ति होती है और कौन-कौन से इसमें लक्षण दिखाई देते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं चक्कर आने की बीमारी के बारे में। चक्कर आना, दोस्तों चक्कर आने की प्रॉब्लम में रोग की उत्पत्ति किस वजह से होती है यह मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों चक्कर आने का रोग अत्यधिक मानसिक परिश्रम, चिंता, शोक, दुख, मादक पदार्थों का अधिक सेवन, रात को जागने, बहुत देर तक पढ़ने लिखने, अजीर्ण दोष, मस्तिष्क में खून की अधिकता या कमी से हो जाता है। इसके अलावा गठिया, वायु रोग, मलेरिया बुखार, कुनैन का सेवन, स्त्रियों में मासिक धर्म के बंद हो जाने पर, पेट की गड़बड़ी, कब्ज, एसिडिटी, मंदाग्नि आदि सभी छोटे मोटे रोगों में भी चक्कर आने लगते हैं। दोस्तों चक्कर आने का जो सबसे मेन वो होता है, जो उसका मुख्य उद्देश्य होता है, जो इसके अंदर जो मेन कारण होता है वो कुछ इस प्रकार है। दोस्तों इसके अंदर ना सबसे ज़्यादा मानसिक जो परिश्रम करते हैं, यानी कि दोस्तों जो अपने दिमाग की कसरत कुछ ज़्यादा करते हैं उनको चक्कर आने की प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है। या फिर दोस्तों जिनको चिंता, शोक, दुख, किसी प्रकार चीज़ के दुख होता है, शोक करते हैं, उनको भी चक्कर आता है। या फिर दोस्तों कोई मादक पदार्थ यानी कि जैसे कि शराब या नशीली चीज़ों का सेवन करता है उनको भी चक्कर आते हैं। रात को जागना या बहुत देर तक पढ़ना लिखना या फिर अजीर्ण दोष यानी कि दोस्तों इंडाइजेशन जिनको प्रॉब्लम होती है उनको भी चक्कर आते हैं। जिनके मस्तिष्क में खून की अधिकता हो जाती है या फिर खून की कमी हो जाती है उनमें भी चक्कर आना एक स्वाभाविक सी बात होती है। इसके अलावा दोस्तों जिनको जॉइंट पेन होता है, वायु रोग होते हैं, मलेरिया बुखार हो जाता है या फिर कुनैन का कोई सेवन करता है, स्त्रियों के अंदर मासिक धर्म के बंद हो जाने पर और पेट की गड़बड़ी, कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी और मंद अग्नि, इन छोटे मोटे रोगों में भी दोस्तों चक्कर आना एक नॉर्मल सी बात है।
चलिए दोस्तों जानते हैं इस रोग के लक्षण क्या होते हैं। अगर दोस्तों किसी को चक्कर आते हैं तो जो रोगी होता है उस पर क्या क्या असर दिखता है। इस रोग में रोगी का सिर चकराता रहता है। चक्कर आने के कारण वह अचानक गिर जाता है। उसे अपना शरीर झूलता सा प्रतीत होता है। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है। यदि आंखों की ओर मुंह उठाकर देखा जाए तो उसे सारी चीज़ें घूमती हुई नजर आती हैं। उसके चेहरे पर उदासी और शरीर में कमजोरी आ जाती है। कई बार तो दोस्तों चक्कर आने पर रोगी का जी घबरा जाता है और उसके कान में सुन्न पड़ जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो मैंने लक्षण बताए हैं वो रोगी के साथ होते हैं, जैसे कि उसका सिर चकराता है, चक्कर आने पर वह अचानक गिर पड़ता है, उसका शरीर झूलता सा रहता है, उसकी आंखों के सामने अंधेरा छाता है। कभी कभी वो आकाश की तरफ देखता है तो उसे सभी चीज़ें घूमती हुई नजर आती हैं। चेहरे पर उदासी, शरीर में कमजोरी और कई बार चक्कर आने पर रोगी का जी घबराता है और उसके कान भी सुन्न पड़ जाते हैं, यानी कि उसे कुछ सुनाई नहीं देता। उसके दोस्तों थोड़ी सी गंभीर हालत हो जाती है, वो एक तरह से पागलपन का सा हो जाता है, उसको कुछ ऐसा ही महसूस होता है। चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसकी चिकित्सा के बारे में। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको कुछ घरेलू निदानों के बारे में बताऊंगा, यानी कुछ घरेलू उपायों को बताऊंगा जिनको अपना आप अपनाकर अपनी इस बीमारी को दूर कर सकते हो। दोस्तों जानते हैं दोस्तों अगर किसी को चक्कर आते हैं तो सबसे पहले उसे किसी भी मतलब कि खाट या बेड पे उसे लिटा देना है और उसे पहले ठंडा पा, ठंडा पानी पीने को देना है। उसे दोस्तों उसके चक्कर आने पर जो भी सिर के अंदर चक्कर आता है उसमें दोस्तों कुछ राहत मिलेगी और कुछ घरेलू उपाय अपनाकर उसके चक्कर आने की प्रॉब्लम को दूर किया जा सकता है। आपको पिसी हुई सौंठ लेनी है दस ग्राम, उसमें घी मिला लेना है बीस ग्राम, फिर उसमें दोस्तों शक्कर मिलाना है पच्चीस ग्राम। इन तीनों को मिलाकर दो खुराक के रूप में धीरे धीरे सेवन करना है। दस से पंद्रह दिनों तक यह नुस्खा खाने से आपको कभी दोस्तों जीवन में चक्कर आने की बीमारी कभी नहीं होगी। ऐसे ही दोस्तों दूध के दूध में बीज रहित चार पांच मुनक्के डालकर खाने से भी चक्कर आने की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है। दोस्तों आपको दूध लेना है, फिर उसमें आपको चार पांच मुनक्के डालकर उसे औंटा लेना है। औंटाने के बाद उसे दोस्तों ठंडा करना है, फिर उसका सेवन करने के बाद चक्कर आने की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। दो छुहारे, पाँच नग लौंग और दस ग्राम देसी घी और चालीस ग्राम मिश्री, इन सभी को दूध में उबालकर सुबह शाम रोगी को पिलाने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। चक्कर आने की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है और शारीरिक कमजोरी भी दोस्तों ख़त्म हो जाती है, शरीर के अंदर बल वर्ण बढ़ता है। देसी घी, आटा और शक्कर, इन तीनों के लड्डू बनाकर नित्य रूप से खाने से चक्कर जाते रहते हैं। यानी कि दोस्तों अगर आप देसी घी, आटा और शक्कर इन तीनों को मिलाकर खाओगे तो दोस्तों आपके शरीर की कमजोरी दूर होगी और चक्कर आने की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर कुछ और घरेलू उपाय हैं, उनको भी मैं आपको बताता हूँ। आप दोस्तों इसमें से किसी भी एक उपाय को अपनाकर अपने जीवन के अंदर जो भी दोस्तों खुशहाली को ला सकते हो, जो भी दोस्तों आपके पास अवेलेबल हो, आप उस उपाय को अपना सकते हो। आपको खरबूजे के बीज तवे पर घी में भून लेना है, फिर उनको आपको चबा चबा कर खाना है। ऐसा करने से दोस्तों हमेशा के लिए आपकी चक्कर आने की प्रॉब्लम समाप्त हो जाएगी।
आठ दस मुनक्के के बीज निकाल कर घी में सेंक ले, फिर काली मिर्च का चूर्ण लगाकर उसे खाने से भी आपको चक्कर आने की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर जो डायग्राम है, जो चित्र यहाँ पर दर्शाया गया है, उसमें चक्कर आने पर खरबूजों के बीज लाजवाब साबित हुए हैं। ये दोस्तों आप देख सकते हो, यहाँ पर पढ़ भी सकते हो। दोस्तों आटे के अंदर थोड़ी सी काली मिर्च का चूर्ण, दो चम्मच पिसी हुई हल्दी डालकर उसे घी में भून लें। फिर दोस्तों आपको चार चम्मच कसार खाकर एक गिलास दूध पी जाना है। ऐसा करने से भी दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। आंवले का चूर्ण दस ग्राम, काली मिर्च तीन ग्राम और बतासे दस ग्राम, तीनों को पीस कर खाने से भी आपके दोस्तों चक्कर आने की प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। उसके बाद आपको दोस्तों ऊपर से दूध पीना है। धमासा लेना है आपको दस ग्राम, सौंठ लेना है छः ग्राम, दोनों को ढाई सौ ग्राम दूध में पकाकर और औटाकर आपको सेवन करने से भी दोस्तों चक्कर आने की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। आधा चम्मच तुलसी के पत्तों का रस और एक चम्मच शहद, दोनों को मिलाकर मुंह की लार की अधिकता सहित चाटने से भी चक्कर आने की प्रॉब्लम हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। रत्ती भर हींग और रत्ती भर कपूर दोनों को जीभ में रखकर धीरे धीरे चूसने से भी दोस्तों आपके चक्कर आने की प्रॉब्लम हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। एक चम्मच सूखा धनिया और दो चम्मच सौंफ दोनों को पीसकर गुनगुने पानी के साथ सेवन करने से भी दोस्तों चक्कर आने की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों आपको क्या करना है, एक चम्मच सूखा धनिया लेना है और एक चम्मच सौंफ, दोनों को अच्छे प्रकार से मिलाकर पीसकर गुनगुने पानी के साथ सेवन करें। ऐसा करने से दोस्तों आपका जो चक्कर आने की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। नींबू की शिकंजी पीने से भी चक्कर समाप्त हो जाते हैं। दोस्तों आपको नींबू की शिकंजी बनानी है, यानी कि दोस्तों पहले पानी लेना है, उसमें थोड़ी चीनी मिला लेनी है, फिर उसके बाद दोस्तों नींबू का रस मिलाना है उसमें, और फिर फिर उसमें थोड़ा सा ठंडा पानी मिलाकर उससे आपकी नींबू की शिकंजी बन जाएगी। उससे भी आप आपके चक्कर हमेशा के लिए समाप्त हो जाएंगे। एक कप अनार का रस और आधा नींबू निचोड़ कर पीने से भी दोस्तों आपको चक्कर आने की प्रॉब्लम समाप्त हो जाएगी। या फिर दोस्तों आप सौंफ का चूर्ण दस ग्राम, देसी खांड दस ग्राम दोनों को मिलाकर दो खुराक के रूप में सेवन करने से भी चक्कर आने की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। यदि पेट में गैस या एसिडिटी के कारण चक्कर आते हैं तो गर्म पानी में नींबू निचोड़ कर पिएं। ऐसा करने से भी दोस्तों चक्कर आने की प्रॉब्लम खत्म हो जाती है। मस्तक पर मस्तक पर चंदन या हल्दी का लेप करने से भी सिर का चकराना रुक जाता है। दोस्तों आप अगर चंदन का उपयोग अपने मस्तिष्क पर रोजाना करते हो, यानी कि आप चंदन का टीका लगवाते हो, तो दोस्तों आपको कभी चक्कर नहीं आएंगे। चलिए दोस्तों अब जानते हैं कुछ इसमें हेलो होम्योपैथिक उपाय बताए गए हैं। जो होम्योपैथिक चिकित्सा है वो मैं आपको बताता हूँ कि आप होम्योपैथिक चिकित्सा करके किस प्रकार अपने रोग को दूर कर सकते हो। यदि ठंड के कारण या खुली हवा में देर तक घूमने के कारण सिर चकराता है तो आपको कैलेरिया एसिड का इस्तेमाल करना है। ऐसा करने से ठंड के कारण या खुली हवा में सिर चकराने की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है। अगर उठने, बैठने, घूमने या अधिक मेहनत करने के कारण आपका सिर चकराता है तो आपको सल्फोनेल का इस्तेमाल करना है। यूँ सिर चकराए मानो वह खाली सा हो गया है, ऐसी स्थिति में मैंसिनेला दें। यदि मस्तिष्क में ब्लड प्रेशर के कारण सिर चकराता है तो कोनियम का इस्तेमाल करें। अगर उठने, बैठने, घूमने, फिरने, झुकने, खड़े होने या सिर पर ठंडा पानी पड़ जाने के कारण आपका सिर चकराता है तो सेम्बल टू का इस्तेमाल करें। ऐसा करने से दोस्तों आपकी जो प्रॉब्लम है सिर चकराने की, चक्कर आने की, वो ख़त्म हो जाएगी। सिर में दर्द, स्नायु दुर्बलता और शरीर में पीड़ा के कारण सिर चकराने पर एसिड फॉस का इस्तेमाल करें। अगर सुबह के समय बिस्तर छोड़ते ही अचानक सिर चकराता है या फिर यात्रा करते समय आपका सिर चकराता है या घूमता है तो रोगी को एसिड नाइट्रेट देना चाहिए। यदि आंखें बंद करते ही सिर में चक्कर आने की शिकायत हो तो आप थोड़ा सा थूजा का इस्तेमाल करें। दोस्तों यहाँ पर कुछ होम्योपैथिक एडिशन थी जो कि मैंने आपको बताई, जिसमें calcarea acid, sulphonal, mancinella, conium, sambal two, acid phos, acid nitrate और थूजा। आप इनमें से किसी का भी इस्तेमाल करके आप अपने रोग को दूर कर सकते हो। चलिए दोस्तों बताता हूँ मैं आपको, आप अगर आपको चक्कर आने की प्रॉब्लम रोजाना है तो आप acupressure चिकित्सा को भी अपना सकते हो। acupressure चिकित्सा में आप अपने शरीर के अंगों को, हिस्सों को दबाकर अपने रोग को दूर कर सकते हो। क्या करना है आपको दोस्तों, जैसा कि दोस्तों चित्र में बताया है, दोनों पैर के अंगूठों की तली को की तरफ से दबाने से, हाथ और पैर के अंगूठे की तली की अगर आप दबाव करोगे तो दोस्तों आपको चक्कर आने की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। सीधे हाथ के अंगूठों पर दबाव डालने से भी दोस्तों आपके चक्कर आने की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। दोस्तों अगर आप खुद नहीं डाल, डाल सकते दबाव तो आप किसी से भी डलवा सकते हो ऐसा दबाव, जिससे कि आपका जो हाथ का दर्द है, हाथ का जो अंगूठा है उस पर दबाव डालने से आपको चक्कर आने की प्रॉब्लम हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। जब भी दोस्तों आपको दबाव डालना है, याद रखना है आपको थोड़ी तीव्र गति से दबाव डालना है, यानी कि थोड़ा सा भींच कर उसे दबाव डालना है और तीन से पाँच सेकंड बाद उसे छोड़ना है। ऐसा आपको दोस्तों दस से बारह नित्य रूप से प्रतिदिन करना है। जानते हैं दोस्तों एलोपैथी चिकित्सा किस प्रकार फायदेमंद रहती है चक्कर आने के प्रॉब्लम में। एलोपैथी चिकित्सा में दोस्तों आपको कुछ मेडिसिन बताई गई हैं, जैसे कि आप स्टेमेटिल का इस्तेमाल कर सकते हो, सुकैल का इस्तेमाल, या फिर दोस्तों वर्जिटेन का इस्तेमाल करके भी आप अपने चक्कर आने की प्रॉब्लम को दूर कर सकते हो। दोस्तों अगर आप किसी भी allopathic का इस्तेमाल करते हो तो आपको अपने निकटतम चिकित्सक से ज़रूर परामर्श ले लेना है कि इन मेडिसिन का इस्तेमाल करना है मुझे और मैं इन मेडिसिन को इस्तेमाल कर सकता हूँ या नहीं कर सकता। तो दोस्तों आपको हमेशा अपने निकटतम चिकित्सक से परामर्श लेकर ही किसी भी allopathic मेडिसिन का इस्तेमाल करना है। दोस्तों चलिए जानते हैं अगले रोग के बारे में, जो कि है सिर दर्द। सिर दर्द सिर दर्द के रोग की उत्पत्ति किस वजह से होती है ये सब जानते हैं। और दोस्तों सिर दर्द होना आज के समय में एक नॉर्मल बात है, लेकिन दोस्तों सिर जब दर्द होता है तो बहुत सारी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। इसलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ सिर दर्द में रोग की उत्पत्ति का क्या कारण होता है, उसके लक्षण क्या होते हैं और इसकी आप किस प्रकार चिकित्सा कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको भी सिर दर्द की चिकित्सा करवानी है तो दोस्तों आप हमारी इस वीडियो को पूरा देखते रहें और दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि आप कौन से उपाय अपनाकर अपने सिर दर्द की चिकित्सा कर सकते हो। दोस्तों अगर सिर दर्द की बात की जाए तो इसमें पेट में गैस बनने के कारण, स्नायविक दुर्बलता या फिर मानसिक अशांति के कारण सिर में दर्द होता है, जो कभी कभी दो तीन दिन तक बना रहता है। इसके अलावा पेट में कब्ज, नींद पूरी ना होना, थकावट, संक्रमण बीमारी के कारण, चेचक, फ्लू, जुकाम, ज्वर, चिंता, तेज धूप या गर्मी के कारण, मिर्गी, पेट के अंदर कीड़े, रक्तचाप आदि के कारण सिर में दर्द होने लगता है। कभी कभी क्षोभ, निराशा, दुख आदि के कारण भी दोस्तों सिर का कारण, सिर का दर्द का कारण बन जाता है। दोस्तों जब कभी भी पेट के अंदर गैस बन जाती है या फिर शरीर के अंदर दुर्बलता आती है, मानसिक अशांति होती है, उसकी वजह से भी सिर में दर्द हो जाता है। यह दो से तीन दिन तक नॉर्मल बना रहता है। इसमें दोस्तों पेट के अंदर कब्ज, नींद पूरी ना होना, थकावट, संक्रमण बीमारी, चेचक, फ्लू, जुकाम, ज्वर, चिंता, तेज धूप, गर्मी, मिर्गी, पेट के कीड़े, रक्तचाप के कारण भी सिर में दर्द होता है। इसके अलावा दोस्तों कभी कभी आप निराश हो जाते हो, आपको गुस्सा आता है या दुख पहुंचता है, ऐसी कंडीशन में सिर का दर्द हो जाता है। इसमें दोस्तों सिर के दर्द के लक्षण बता देता हूँ मैं आपको। रोग के लक्षण क्या हैं। सिर दर्द में के बारे में छोटे बड़े सभी जानते हैं। शुरू में सिर का दर्द हल्का होता है, लेकिन धीरे धीरे वो तीव्र गति में होता रहता है। दर्द के कारण कभी कभी नींद नहीं आती। जो खोपड़ी है वो फटती फटती सी मालूम होती है, यानी कि जो सिर है वो फटा फटा सा मालूम होता है। कई बार मिचली आती है, उल्टी भी हो जाती है, आंखें मुन जाती हैं, काम में मन नहीं लगता है। साधारणतः सिर दर्द माथे और दोनों कनपट्टियों में ऐसा होता है। यह दर्द स्त्री पुरुष को अस्वस्थ बना देता है। ऐसे में दोस्तों पढ़ना लिखना कुछ भी नहीं सूझता। दोस्तों मैंने ये सिर दर्द के लक्षण बताए हैं जो कि आपने भली भांति जान लिए होंगे। चलिए मैं आपको बता देता हूँ इसके घरेलू घरेलू निदान यानी कि घरेलू उपाय अपनाकर किस प्रकार आप सिर के दर्द को ठीक करोगे। दोस्तों षडबिंदु तेल को बार बार सूंघने से सिर का दर्द कम हो जाता है। दोस्तों षडबिंदु तेल होता है एक, उसे अगर आप बार बार सूंघोगे तो वो सिर का दर्द कम हो जाएगा। दोस्तों मैं षडबिंदु तेल के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा। अगर दोस्तों आप चाहते हो षडबिंदु तेल के ऊपर वीडियो बनाऊं तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। धतूरे के दो बीज प्रतिदिन पानी से निकल लें, यह सिर में के पुराने दर्द को दूर करता है। दोस्तों धतूरे के दो बीज अगर आप पानी के साथ निकल जाओगे तो दोस्तों ये पुराने दर्द को ठीक कर देगा। एक चुटकी छोटी पिपली का चूर्ण शहद में मिलाकर दिन में तीन बार चाटने से सिर का दर्द खत्म हो जाता है। यदि पेट में गैस बनने के कारण सिर दर्द होता है तो आपको गर्म पानी में एक नींबू निचोड़कर पीने से आपका सिर का दर्द खत्म हो जाता है। छुहारे की गुठली पानी में घिसकर माथे पर लेप करने से भी सिर का दर्द ठीक हो जाता है। दालचीनी को पीसकर माथे पर लेप करने से सिर का दर्द जाता रहता है। यदि सर्दी के कारण सिर में दर्द होता है तो साबुत धनिया और मिश्री का काढ़ा बनाकर पीना चाहिए। हरड़, बहेड़ा, आंवला, हल्दी, नीम की छाल, गिलोय, इन सभी को पाँच पाँच ग्राम में लेकर एक एक कप कप पानी में काढ़ा बनाकर रोगी को पिलाने से भी सिर का दर्द ठीक हो जाता है। एक कप दूध में दो सफ़ेद इलायची का चूर्ण मिलाकर पीने से भी सिर का दर्द रुक जाता है।
लौंग और पीपल दोनों को पानी में पीसकर नाक पर टपकाने से भी दोस्तों सिर का दर्द चला जाता है। या फिर दोस्तों आप जीभ पर नमक की डेली रखकर धीरे धीरे चूसोगे तो भी सिर का दर्द चला जाएगा। दोस्तों सिर के दर्द के लिए दालचीनी का लेप करवाना सबसे ज़्यादा लाभकारी होता है, जो कि आप डायग्राम में देख सकते हो। दालचीनी होती है दोस्तों, आप कभी कहीं भी दोस्तों पंसारी की दुकान से मिल जाएगी आपको, मार्केट से खरीद सकते हो आप। किसी भी दोस्तों जो नॉर्मल जो आटे की दुकान होती है वहाँ पर भी दालचीनी मिल जाती है, आप वहाँ से भी खरीद कर अपने दोस्तों उस पर अगर आप सिर पर लेप करोगे तो दालचीनी का लेप करने से भी सिर का दर्द जल्दी ख़त्म हो जाता है। तुलसी के पत्तों का रस और पीसी हुई सौंफ दोनों को मिलाकर माथे पर लेप करने से भी सिर का दर्द चला जाता है। चंदन और दालचीनी दोनों को पानी में पीसकर माथे पर लेप करने से भी सिर का दर्द पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है। बादाम रोगन को कपाल करके माथे और गर्दन पर पीछे की ओर पंद्रह मिनट तक मलने से भी सिर का दर्द जल्दी ही ख़त्म होता है। लौकी का गूदा बारीक पीस कर माथे पर लेप करने से भी सिर का दर्द चला जाता है। यदि ठंड के कारण सिर में दर्द हो या फिर एक ग्राम अफीम और दो लौंग पानी में घिसकर माथे पर लगाने से आपका सिर का दर्द ठीक हो जाता है। चंदन को घिसकर उसमें जरा सा कपूर मिलाकर माथे पर लेप करने से भी सिर का दर्द ठीक हो जाता है। अमृत धारा मस्तक पर लगाएं और चार बूंदें बतासे में डालकर सेवन करने से अमृत धारा की आपका सिर का दर्द ठीक होता है। या फिर दोस्तों आप दो मुनक्के लेकर बीज निकाल कर उसमें जरा सा कपूर रखें, फिर दोस्तों रात को सोते समय उसे खा लें और फिर दोस्तों आराम से सो जाएं, आपको सिर का दर्द जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा। आम की गुठली या छोटी हरड़ को दूध में घिसकर माथे पर लेप करने से सिर का दर्द शांत हो जाता है। बेलपत्र का रस माथे पर लगाने से सिर का दर्द दूर हो जाता है। दोस्तों आप जानते हैं इसमें क्या होम्योपैथिक चिकित्सा है। होम्योपैथिक चिकित्सा को अपनाकर आप किस प्रकार अपने इस रोग से आराम पा सकते हो। पुराने से पुराने सिर दर्द में बेलोडोना थ्री और अनारिका थ्री का इस्तेमाल करने से पुराने से पुराना सिर दर्द खत्म हो जाता है। दिमागी काम करने वाले लोगों को सिर में दर्द होने पर अर्जेंटम नाइट्रम का इस्तेमाल करना चाहिए। यदि भयंकर सिर दर्द के कारण झटके लगते हों तो सीपिया का इस्तेमाल करें। अगर मानसिक तनाव, नींद न आना, चिंता, शोक आदि के कारण सिर दर्द हो तो सिमिसिफुगा का इस्तेमाल करें। यदि ठंड के कारण सिर में दर्द हो तो वेरम एल्ब का इस्तेमाल करें। तेज सिर दर्द की हालत में डामिनिया मूलांक दो दो घंटे या के बाद बीस बीस बूंद रखें। बच्चों के सिर में दर्द होने पर कार्बोलिक एसिड ट्वेल्व सबसे अच्छी दवा होती है। यदि बाईं ओर का सिर दर्द बाईं दाईं ओर पड़ जाता है तो सफाइजेलिया थर्टी का इस्तेमाल करें। यदि इससे लाभ न पहुंचे तो स्टेनम मेटालिनम टू हंड्रेड का इस्तेमाल करें। यदि सिर दर्द में पित्त बढ़ने के कारण उल्टी हो जाए तो आयरिस वर्सिकलर का इस्तेमाल करें। यदि अधिक परिश्रम करने के तथा मानसिक अशांति के कारण सिर में दर्द होता है तो एफिफेगस का इस्तेमाल करें।
दोस्तों अब जानते हैं इसकी चुंबकीय चिकित्सा के बारे में। माथे पर कम शक्ति वाले चुंबक का दक्षिणी ध्रुव दिन में तीन या चार बार लगाने से आपका सिर का दर्द खत्म हो जाता है। हाथ के अंगूठे और पहली उंगली के बीचों बीच चुंबक का उत्तरी ध्रुव रखने से भी आपका सिर दर्द खत्म हो जाता है। दिन भर में पाँच गिलास चुंबकीय जल पीने से भी आपको दोस्तों सिर दर्द में बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। दोस्तों अगर इसकी acupressure चिकित्सा के बारे में बात की जाए तो आपको माथे पर सीधी हाथ की बड़ी उंगली से अच्छी प्रकार से दबाव डालना है। ऐसा करने से दोस्तों आपका सिर का दर्द पूरी तरह से खत्म हो जाता है। फिर दोस्तों दोनों हाथों के अंगूठे और अंगूठों के बाद की पहली जो उंगली है उसको दबाना है। दोनों तरफ की कनपट्टियों पर अंगूठे से चार सेकंड तक प्रेशर करने से भी आपके सिर का दर्द खत्म हो जाता है। नाक के नीचे वाली और नीचे ऊपर वाले होठ पर दबाव डालने से भी आपका सिर का दर्द पूरी तरह से समाप्त हो जाता है। जानते हैं दोस्तों इसकी allopathic चिकित्सा किस प्रकार फायदेमंद है और allopathic चिकित्सा हम किस तरह कर सकते हैं। सिर दर्द होने पर ये दशाएँ नाश्ता ये दवाएं नाश्ता लेने के बाद, यानी कि दोस्तों जो सुबह का और शाम का खाना है उसके खाने के बाद आपको लेना है। इसमें दोस्तों आपको कॉम्बिफ्लेमिन, नेवाजलिन, डोपालर, डिस्प्रिन और जूपर इसका इस्तेमाल कर सकते हो। सिर दर्द में दोस्तों लगाने वाली भी दवाएं हैं, जैसे कि ऑलिसेंट ऑयल होता है, रोलन का ऑयल होता है, या फिर दोस्तों आप झंडू बाम या अमृतांजन का इस्तेमाल कर सकते हो आपके सिर के दर्द को ठीक करने के लिए। दोस्तों यहाँ पर कुछ निर्देश दिए गए हैं कि आपको सिर दर्द में क्या चीज़ खानी है, क्या चीज़ नहीं खानी है। दोस्तों जब भी कभी सिर दर्द हो तो आपको कवचकारी पदार्थों से बचना चाहिए। कवचकारी पदार्थ जैसे कि दोस्तों आलू, भिंडी, मैदा वाले पदार्थ, इन चीज़ों से आपको बचना चाहिए। तेज़ धूप या गर्मी में काम नहीं करना चाहिए। यदि पेट में कृमि या फिर पेट में कीड़े या रक्तचाप हो, इन दोनों कंडीशन में दोस्तों इसका उपचार करवाना चाहिए। उपचार की अवधि में पूर्ण विश्राम करना चाहिए। चलिए दोस्तों अब जानते हैं हम बेहोशी के बारे में, यानी कि मूर्छा। बेहोशी जो होती है उस रोग की उत्पत्ति किस वजह से होती है, कौन-कौन से कारण होते हैं, बेहोशी होने पर रोग के लक्षण क्या दिखाई देते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले दोस्तों आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारी वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और bell icon को दबाएं ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। और दोस्तों अगर आपको कोई भी क्वेरी है या फिर आप कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी आप हमसे पूछ सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आपको Instagram लिंक मिल जाएगी नीचे, Instagram आईडी पर जाकर भी आप दोस्तों हमसे कुछ भी पूछ सकते हो। और दोस्तों चलो जानते हैं बेहोशी के बारे में। दिमाग में अचानक चोट लगने, किसी भीतरी बीमारी, गहरी संवेदनशीलता और शोक या चिंता के कारण बेहोशी की उत्पत्ति, बेहोशी की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। कई बार गंभीर रोग और चोट में भी बेहोशी छा जाती है। दोस्तों दिमाग में जो अचानक चोट लगती है तब बेहोश हो जाता है इंसान, किसी भीतरी बीमारी की वजह से या गहरी संवेदनशीलता की वजह से या फिर शोक या चिंता करने की वजह से बेहोशी उत्पन्न हो जाती है। कई बार दोस्तों गंभीर रोगों के चोट लगने से भी बेहोशी छा जाती है। जानते हैं दोस्तों बेहोशी के लक्षण क्या हैं। बेहोश होने की हालत में व्यक्ति किसी प्रकार का कोई प्रश्न का उत्तर नहीं देता, वह आंखें मूंद लेता है और उसका शरीर बेजान सा हो जाता है। ऐसा लगता है जैसे उस रोगी सो रहा हो।
चलिए दोस्तों जानते हैं इसकी घरेलू चिकित्सा हम किस तरह कर सकते हैं। रोगी के मस्तक यानी कि रोगी का जो माथा है उस पर पुदीना का लेप करके और अर्क पुदीना पानी पिलाने के रोगी का जो सिर दर्द है, सॉरी दोस्तों, जो रोगी का जो बेहोशी की हालत है वो ठीक हो जाती है। बेहोशी की हालत में पुदीने का लेप करना मस्तक पर लगाना बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। ये दोस्तों आप डायग्राम में देख सकते हो, ये पुदीना का पत्ता है। यदि गर्मी के कारण बेहोशी आ गई है तो आपको हाथ पैरों को धीरे धीरे सेकना है। पीपल का चूर्ण शहद के साथ चटाने से भी आपको दोस्तों बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है बेहोशी में। चेहरे पर ठंडे पानी के छोटे दाने छींटे देने तथा मुंह में चम्मच से पानी डालने से भी, ठंडा पानी डालने से भी मूर्छा दूर हो जाती है। तुलसी के पत्तों को पीस कर उसका रस नाक में डालने से भी बेहोशी पूरी तरह से समाप्त हो जाती है। प्याज का रस सूंघने से बेहोशी चली जाती है। नौसादर और चूना मिलाकर सूंघाने से मूर्छित व्यक्ति आंखें खोल लेता है। खीरे का कड़वा पानी सुंघाने से रोगी को होश आ जाता है। अरहर की दाल का पानी चम्मच में, चम्मच से बेहोश व्यक्ति के मुंह में डालने से भी दोस्तों जो बेहोशी है वो पूरी तरह से टूट जाती है। माथे पर चंदन, लाल चंदन घिसकर लगाने से बेहोशी दूर हो जाती है। काली मिर्च का चूर्ण पानी में घोलकर एक एक बूंद रोगी की नाक में डालने से आपको विशेष फायदा पहुंचता है बेहोशी में। लोबान की धुनी नाक के पास लाने से मूर्छित व्यक्ति उठ खड़ा होता है। बेल का गूदा, काली मिर्च, खर और नागकेसर, इन सभी को थोड़ी थोड़ी मात्रा में लेकर ठंडे पानी में पीस डालें। फिर दोस्तों आपको दो चम्मच दवा रोगी को पिलाने से आपको फ़ायदा मिलता है। सितरी के दूध की एक एक बूंद नाक में डालने से मूर्छा दूर हो जाती है। आंवले का रस दो चम्मच और घी दो चम्मच दोनों को पकाकर रोगी को खिलाने से भी रोगी की मूर्छा टूट जाती है। शहद, सेंधा नमक, मैनेरिल, मैनरिल, मेंसिल, काली मिर्च, इनको बराबर मात्रा में ले काजल की तरह इसे पीस लें। इस चूर्ण को सुरमे की तरह दोनों आंखों में सिलाई करने से भी आपको विशेष फायदा होता है। छोटी कटहरी, गिलोय, सौंठ और पिपरामूल, इन सभी को एक एक ग्राम लेकर काढ़ा बनाकर रोगी को पिलाने से भी आपको फायदा होता है। चलिए दोस्तों अब जानते हैं हम इसके homeopathic चिकित्सा के बारे में। homeopathic चिकित्सा किस प्रकार फायदेमंद होती है बेहोशी को दूर करने के लिए। यदि शरीर में दर्द होने या गंभीर चोट लगने के कारण बेहोशी हो तो आपको एपिकॉक थ्री का इस्तेमाल करें। यदि गिर जाने से चोट लगे, खून निकल आए, बेहोशी आ जाए तो चाइना सिक्स का इस्तेमाल करें। गिर जाने से बेहोशी होने पर एनरिका थ्री का इस्तेमाल करें। यदि मानसिक अशांति के कारण बेहोशी आ गई है तो आपको दोस्तों लैक्सिक सिक्स का इस्तेमाल करें। नींद ना आने के कारण मूर्छा की स्थिति में कॉक्यूलस सिक्स का इस्तेमाल करें। मिर्गी, हिस्टीरिया या किसी प्रकार कारणवश बेहोशी आने पर कैप्सिकम एनम की कुछ बूंदें नाक में डालनी चाहिए।
पानी में मिलाकर सेवन करनी चाहिए। यदि रोगी अचानक बेहोश हो जाए तो आपको स्पिरिट ऑफ कैम्पर इस्तेमाल करनी चाहिए। होश में आने पर उसे कॉर्बेज थर्टी देनी चाहिए। मानसिक अशांति, व्यापार में घाटा, चिंता आदि के कारण बेहोशी होने पर गिलोनाइल सिक्स और सीना सिक्स का इस्तेमाल करें। यदि चक्कर आने के पश्चात मूर्छा आई है तो आपको कैमोमिला सिक्स का इस्तेमाल करें। दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको बहुत सारी मेडिसिन बताई हैं, जैसे कि ipecac three, China six, arnica six, lac six six, cocculus six और दोस्तों chemipulc anum, corbage thirty, spirit of camphor, cina six, glonoine six और कैमोमिला सिक्स। इसमें दोस्तों आप किसी भी मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हो, जो आपको होम्योपैथिक डॉक्टर आपको सलाह दे दे उस मेडिसिन का आप इस्तेमाल करें तो ही आपको अच्छा रहता है। दोस्तों अब जान लेते हैं हम जी मिचलाना। जो जी मिचलाने की प्रॉब्लम होती है उस रोग की उत्पत्ति किस वजह से होती है, कौन कौन से उसके कारण होते हैं, कौन कौन से उसके घरेलू उपाय होते हैं, ये सब दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। दोस्तों आप हमारे चैनल Ayurveda & Medicine को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। चलिए दोस्तों जानते हैं हम रोग की उत्पत्ति किस तरह होती है जी मिचलाने की। खट्टी या कड़वी चीज़ें खाने, वायु द्वारा दुर्गंधित वातावरण फैलने, घर के पास कूड़ा करकट, सड़ी गली चीज़ों को गंध से, रात को रखा बासी भोजन, सड़े गले फल खाने, पेट में वायु बनने, बुखार की गर्मी अथवा सिर चकराने के कारण पर्याय जी मिचलाने लगता है। ऐसी कंडीशन में आपको दोस्तों याद रखना है, ऐसी कंडीशन अगर आपको हो तो आपको इसके दोस्तों चिकित्सा अवश्य करवानी है। दोस्तों जानते हैं इस रोग के लक्षण क्या है। आपको बार बार उल्टी होने की स्थिति उत्पन्न होती है, पेट में हल्का दर्द और अफरा होता है, वायु का समन नहीं हो पाता, घबराहट और बेचैनी होती है, माथे पर पसीना झलक उठता है, भूख प्यास अधिक लगती है। चलिए दोस्तों जानते हैं इसकी घरेलू निदान किस प्रकार हैं। आपको एक चम्मच प्याज के अर्क में जरा सा नमक मिलाकर सेवन करना है। नींबू का पानी पीने से भी दोस्तों जी मिचलाने की प्रॉब्लम होती है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है। आधे नींबू में काला नमक और पिसी हुई काली मिर्च डालकर चाटने से भी जी मिचलाने की कंडीशन दूर हो जाती है। चार चम्मच टमाटर का रस, उसमें जरा सा काला नमक और जरा सी पिसी हुई काली मिर्च डालने से भी जी मिचलाना ख़त्म हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर डायग्राम में बताया है कि मिचली आने पर टमाटर के रस का प्रयोग करना चाहिए। यदि जी मिचलाने के कारण घबराहट या व्याकुलता का हो जाता है तो आपको सफ़ेद इलायची का या फिर लौंग मुंह में डालकर चूसना है। दो बूंदे लौंग का तेल बतासे में डालकर सेवन करने से जी मिचलाने की, की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। जायफल को पानी में घिसकर माथे पर लेप करने तथा दो चम्मच पानी पी जाने से जी मिचलाना बंद हो जाता है। जरा सी मुलैठी का टुकड़ा मुंह में रखकर धीरे धीरे चूसने से जी मिचलाना दूर होता है। काली मिर्च को चूसने से मन में शांति मिलती है। खिरौटी, कटेरी और सौंठ इन तीनों चीज़ों को काढ़ा पीने से दोस्तों आपका जी मिचलाना बंद हो जाता है। जीरा, काला नमक और पुदीना इन तीनों को समान मात्रा में लेकर चटनी बनाना बनाकर उपयोग करने से जी मिचलाने की प्रॉब्लम खत्म हो जाती है।
दो बूंद अर्क पुदीना को पानी में मिलाकर सेवन करने से भी दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा विशेष फायदा पहुंचता है जी मिचलाने की प्रॉब्लम में। अमृत धारा की चार बूंदें बतासे या चीनी में मिलाकर खाने से भी दोस्तों जी मिचलाने की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। आधा चम्मच अदरक का रस, दो पत्तियाँ तुलसी और एक चुटकी काला नमक, तीनों की चटनी बनाकर रोगी को सेवन करवाने से जी मिचलाने की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। दोस्तों आप जानते हैं अनिद्रा यानी कि नींद ना आना, इस प्रॉब्लम के बारे में जानते हैं। इससे पहले दोस्तों आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो आप हमारी वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें और दोस्तों आप हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की दबाएँ ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिले। चलिए दोस्तों जानते हैं अनिद्रा यानी कि रोग की उत्पत्ति का क्या कारण होता है अनिद्रा में। अनिद्रा का रोग मानसिक अशांति के कारण होता है, यानी कि दोस्तों जो दोस्तों जो मानसिक प्रॉब्लम होती है उसमें अनिद्रा का कारण होता है। बहुत अधिक थकान, खाने पीने की गलत आदतें, सोने के समय चिंता, असंतोषजनक स्थिति के कारण आंखों नींद से उठ जाती हैं, काम का बोझ, दिन में सोना, शारीरिक मेहनत ना करना, अत्यधिक दुख, बहुत ज़्यादा खुशी, चिंताजनक हालत, अधिक पेट भरना, पेट में वायु बनना, उपवास, मदिरा और तंबाकू का सेवन करना, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण आदि के से भी पर्याय नींद नहीं आती। दोस्तों ये बहुत सारे रोग के कारण बताए हैं मैंने, जैसे कि अगर आप अधिक थकते हो, खाने पीने की गलत आदतें हैं, सोने के समय चिंता करते हो, असंतोषजनक स्थिति उत्पन्न करते हो, उससे भी नींद उड़ जाती है। काम का बोझ, दिन में सोना, शारीरिक मेहनत करना ना करना, अत्यधिक दुख, अत्यधिक खुशी, चिंताजनक हालत, अत्यधिक पेट भरना, पेट में वायु बनना, उपवास करना, मदिरा और तंबाकू का सेवन करना, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण से भी पर्याय नींद नहीं खुलती है। जानते हैं दोस्तों इस रोग के लक्षण क्या हैं? सारी रात या आधी रात जागते हुए निकल जाती है। बेचैनी के कारण आप करवट बदलते रहते हो, आपको चैन नहीं पड़ता है। हल्की सी नींद आने पर तुरंत आँख खुल जाती है, फिर दोबारा नींद नहीं आती। रात को नींद ना आना शारीरिक थकावट और आलस्य के लक्षण दिखाई देते हैं। जानते हैं दोस्तों इसके घरेलू निदान किस प्रकार हैं, आप नींद न आने की प्रॉब्लम को आप घरेलू उपाय करके कैसे ठीक कर सकते हो। अनिद्रा के रोगी को रात में भोजन के बाद दो चम्मच प्याज के रस में थोड़ा सा नमक डालकर पीना चाहिए। एक चम्मच प्याज के रस में दो चम्मच शहद मिलाकर चाटने से भी अनिद्रा दूर हो जाती है, यानी कि नींद न आने की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। सोने से पहले दोनों पैरों और तलवों पर सरसों या तिल्ली के तेल की मालिश करने से भी दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फायदा पहुंचता है। सोने से पूर्व पत्ता गोभी के पत्तों को अच्छे प्रकार का चबाकर खा जाने से भी दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है नींद न आने में। रात को भोजन करने के पश्चात सेब का मुरब्बा खाएं, पपीता खाना, उसका रस पीना, उसकी सब्जी खाने से भी अनिद्रा का रस, अनिद्रा का रोग दूर हो जाता है। हरा धनिया, जीरा, हींग, काली मिर्च और कैरी सभी की चटनी बनाकर पीस कर खाने से भी नींद अच्छी प्रकार से आती है। जायफल को पानी में घिसकर चाटने से भी नींद अच्छी प्रकार से आती है। रात को हाथ पैरों और चेहरों पर नारियल के तेल की मालिश करने से भी दोस्तों बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है, नींद आने की प्रॉब्लम दूर हो जाती है।
नींद न आने की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। दही या छाछ में काला नमक, सौंफ, चीनी और काली मिर्च मिलाकर सेवन करने से भी दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है। मेहंदी के पत्ते की को पीसकर पैर के तलवों पर लगाने से भी अनिद्रा का रोग दूर हो जाता है। एक ग्राम भांग का चूर्ण फाँक कर ऊपर से आधा गाने आधा गिलास पानी पी जाए, ऐसा करने से दोस्तों आपका जो अनिद्रा की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी और आपको अच्छी प्रकार से नींद आएगी। चार पाँच ग्राम पीपरा मूल को गुड़ या मिश्री में के साथ खाने से भी आपको नींद अच्छी प्रकार से आएगी। दस ग्राम सौंफ को एक कप पानी में उबाल कर छान कर पीने से भी आपको अच्छी प्रकार की नींद आएगी। दोस्तों जानते हैं इसमें आपको क्या नेचुरल treatment किस प्रकार कर सकते हो, आपको ये प्राकृतिक चिकित्सा है वो किस तरह कर सकते हो। सोने से पहले थोड़ी देर पहले आपको दोनों पैरों को पानी में डालकर रखना चाहिए। यदि गर्मी के दिन हो तो शाम को स्नान करके अच्छी प्रकार से आपको नींद आती है। पेट पर मिट्टी की पट्टी बांधे और लौकी को उबालकर उसका पानी मस्तक पर लगाने से भी आपको नींद अच्छी प्रकार से आती है। पाँच मिनट तक पेट और कमर पर पानी को हल्की धार छोड़ते हुए मालिश करनी चाहिए। एक दिन का उपवास करें और शाम को केवल पपीते का रस पीने से भी दोस्तों आपको नींद अच्छी प्रकार से आएगी। यदि जाड़े के दिन हो तो दस मिनट तक सूर्य की तरफ पीट करके धूप पर सेकें तो दोस्तों आपको फ़ायदा मिलता है। दोस्तों जानते हैं इसमें homeopathy चिकित्सा किस प्रकार फ़ायदेमंद रहती है आपको लिए। नींद ना आने की हालत में पल्सेटिला टू या टू हंड्रेड का इस्तेमाल करें। सोते समय अचानक आंख खुलना और बार बार कोशिश कर करने के बाद नींद ना आना, इन सभी प्रॉब्लम में ब्यूट्रिक एसिड थ्री का इस्तेमाल करें। दिन में तंद्रा की हालत और रात में नींद ना आना, बार बार करवटें बदलना, बेचैनी, हाथ पैर जैसे ठंडे पड़ जाना, इन सभी लक्षणों में सेफेलिक स्टेफिक्स स्टेफिसिग्रा थर्टी या टू हंड्रेड का इस्तेमाल करें। अधिक दिनों तक रात में जागने से अनिद्रा रोग, चिंता, उदरेस आदि का कॉकुलस थ्री या थ्री थर्टी का इस्तेमाल करें। नींद बिल्कुल ना आना, कभी कभी पेट में दर्द, अनिद्रा की स्थिति बढ़ी हुई, नींद में भयंकर सपन आना आदि सभी लक्षणों में डेफने इंडिका वन सिक्स या थर्टी का इस्तेमाल करें। घबराहट के कारण नींद खुल जाना, रोगी अचानक उठ खड़ा होना, दम घुटने की हालत, दोबारा नींद न आना, इन सभी लक्षणों में कैडमियम थ्री या थर्टी का इस्तेमाल करें। नक्स वोमिका की एक गोली रात को सोते समय लेने से अनिद्रा की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। यदि बच्चे को नींद न आने की प्रॉब्लम है तो दोस्तों आपको कॉर्किलिनेसा मूलांक थर्टी का इस्तेमाल करें। दोस्तों यहाँ पर जो मेडिसिन मैंने बताई है जैसे कि पल्सेटिला टू या two hundred, butyric acid three three, Staphysagria three या टू हंड्रेड, कॉकुलस थ्री या three hundred, Daphne indica one six thirty, cadmium three thirty और दोस्तों नक्स वोमिका की एक गोली लेने से नींद की शिकायत दूर हो जाती है। और कॉकिलेसा मूलांक थर्टी, इसमें से दोस्तों आप किसी भी मेडिसिन का इस्तेमाल अपने निकटतम चिकित्सक से परामर्श लेकर कर सकते हो, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। चलिए दोस्तों जानते हैं इसमें चुंबकीय चिकित्सा किस प्रकार आपके लिए फ़ायदेमंद रहती है। माथे पर कम शक्ति वाले चुंबक का दक्षिण ध्रुव लगाना है आपको। दोस्तों याद रखना है उसको साउथ पोल ही आपको माथे पर लगाना है। चुंबक दिन में तीन बार सुबह, दोपहर और शाम को पंद्रह से पच्चीस मिनट तक लगवानी है।
हथेली के पास नीचे की ओर कलाई के एक सिरे पर चुंबक का उत्तरी ध्रुव लगाने से भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचता है अनिद्रा में। चुंबक द्वारा प्रभावित पानी आपको चार बार पिलाना है। ऐसा करने से दोस्तों अनिद्रा की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। जानते हैं दोस्तों acupressure टेक्निक किस प्रकार फ़ायदेमंद रहती है निद्रा लाने में। दाएं पैर की पांचों उंगलियों को क्रमशः धीरे धीरे आपको दबाव डालना है। दबाने की क्रिया दाएं हाथ के अंगूठे से पहली उंगली से करें। दाएं हाथ के अंगूठे के पास घाई के प्रेशर बिंदु पर दबाव डालें। माथे के बीच में उंगलियों पर दबाव डालने से भी आपको नींद अच्छी प्रकार से आती है। दोनों तरफ कनपट्टियों का हल्का दबाव डालें। सही सभी प्रकार के दबाव से तीन से पाँच सेकंड तक लगभग पंद्रह दिनों तक देते रहने से भी रोग सभी प्रकार का जो रोग है वो समाप्त हो जाता है। रोग खत्म हो जाने पर दबाव रोक दें। दोस्तों जानते हैं हम allopathic चिकित्सा किस प्रकार निद्रा लाने में हेल्पफुल रहती है। ये दवाई दोस्तों आपको डॉक्टर की परामर्श से लेनी है। दोस्तों आप ट्रिका, टायरीपेक्ट्रोमर, जोली जोलीपैक्स और पैक्सम इसका इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों ये नींद लाने में आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहती है। आपको दोस्तों इसके ओवरडोज नहीं लेनी है, नॉर्मली डोज लेकर आपको जो भी डॉक्टर आपको डोज बताए वही आपको लेनी है। ओवरडोज लेने से दोस्तों आपके शरीर पर हार्मफुल इफेक्ट हो सकते हैं, इसलिए दोस्तों अपने निकटतम चिकित्सक से परामर्श लेकर ही आपको किसी भी दवाई का इस्तेमाल करना है। जानते हैं दोस्तों निर्देश, रोगी को चाय, कॉफ़ी, अन्य गर्म पदार्थ खाने को ना दें। भोजन शाम को जल्दी करें। व्यायाम और नियमित रूप से आपको करना है। दिन में सोने की आदत न डालें। दोपहर को भोजन के पश्चात पाँच पाँच मिनट दोनों करवटें लेटे रहें। मांसपेशियों को आराम पहुंचाने के लिए दस मिनट तक मन की शांति बनाए रखने के लिए पेट के बल लेट जाए। भोजन में अधिक घी, तेल और मिर्च मसालों का प्रयोग आपको नहीं करना है। दोस्तों यहाँ पर जो मैंने निर्देश बताए हैं आपको आपको उसको भलीभांति पूरा करना है, तभी आपकी निद्रा आने की आने की प्रॉब्लम ठीक होगी। दोस्तों आप जानते हैं हिचकी, दोस्तों जिनको बार बार हिचकी आती है, जिनको हिचकी की प्रॉब्लम रहती है, उनके लिए उनके रोग के क्या कारण होते हैं, उनके रोग की उत्पत्ति किस तरह होती है, उसके लक्षण क्या होते हैं, कौन कौन से treatment है, वो सब दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। चलिए दोस्तों जानते हैं हम हिचकी के बारे में। हिचकी या फिर हिक्का कोई भी स्वाभाविक या प्राकृतिक रोग नहीं है, वरना यह दूसरे रोगों को पैदा करने के लिए एक उपसर्ग है। यह रोग तेज मिर्च खाने, चाट मसालेदार चीज़ें खाने, पेट में थोड़ी सी गड़बड़ी आदि के कारण हो सकता है। यह बच्चों के पेट में वायु इकट्ठी होने के कारण भी होता है। प्राणघातक बीमारियों की वजह से जब पेट में गैस बनकर रुक जाती है तो उचित उपचार के अभाव में हिचकी आने लगती है। पाचन यंत्र की खराबी, चिंता, शोक और अत्यधिक दुख आदि के कारण भी पर्याय हिचकी आती है। दोस्तों अब हम जानते हैं इस रोग के लक्षण क्या हैं। हिचकी की आवाज़ गले के बाहर सुनाई देती है। टेंटुए गले के कुछ देर के लिए अकड़न या फिर ऐंठन की सी पैदा हो जाती है। बार बार हिचकी आने से आवाज़ बैठ जाती है। पानी निगलने में भी कठिनाई होती है। दोस्तों जो हिचकी के लक्षण हैं उसमें दोस्तों गले के बाहर की आवाज़ सुनाई देती है, जो टेंटुआ होता है कुछ देर के लिए अकड़न और ऐंठन ऐंठन सी ऐंठन सी पैदा होती है। बार बार हिचकी आने पर आवाज़ बैठ जाती है। पानी निगलने में भी दोस्तों कठिनाई होती है। हालांकि पानी निगलने से दोस्तों रुक जाती है हिचकी। दोस्तों जानते हैं हम इसके घरेलू उपाय। आपको 10 ग्राम राई को 2 कप पानी में उबालकर छानकर थोड़ी थोड़ी देर तक रोगी को पिलाना है। ऐसा करने से हिचकी जल्दी ही ख़त्म हो जाएगी। हिचकी आने पर ताज़े पानी में एक चुटकी नमक और एक चुटकी शक्कर मिलाकर घूट घूट पीने से हिचकी आने की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। पानी में जरा सा खाने वाला सोडा तथा नींबू निचोड़ कर देने से भी दोस्तों हिचकी की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। मोर पंख का भस्म 2 रत्ती की मात्रा में शहद के साथ चटाने से भी हिचकी दूर हो जाती है। 3 ग्राम कलौंजी को मक्खन में मिलाकर सेवन करने से भी हिचकी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है। पीपल का चूर्ण एक चुटकी की मात्रा में शहद के साथ सेवन करने से भी हिचकी की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। अदरक का रस और शहद दोनों को मिलाकर चाटें तो भी दोस्तों आपकी जो हिचकी होगी वो ठीक हो जाएगी। काली मिर्च को आग में जलाकर उसकी राख शहद के साथ सेवन करने से भी दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचता है हिचकी में। दोस्तों यहाँ पर जो डायग्राम बताया है हिचकी रोग में राई का कोई जवाब नहीं, यानी कि दोस्तों हिचकी रोग में राई के आपको 2 कप पानी में उबालकर थोड़ी थोड़ी मात्रा में थोड़ी थोड़ी देर बाद लेने से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचता है। पुदीने की पत्ती को शक्कर में मिलाकर खिलाएं, लार कंठ के नीचे उतरते ही हिचकी बंद हो जाती है। आधा चम्मच सूखा धनिया मुंह में रखकर चूसने से हिचकी चली जाती है। नारियल का पानी पीने से हिचकी जाती रहती है। 3 ग्राम उपलों की गर्म राख में 1 चम्मच शहद मिलाकर चाटने से भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचता है। 2 रत्ती हींग पानी में घोलकर पानी पीने से आपकी हिचकी शांत हो जाती है। आधा चम्मच अदरक का रस, 2 काली मिर्च और 1 चम्मच नींबू का रस, तीनों को घोंटकर पीने से हिचकी खत्म हो जाती है। 2 चुटकी गिलोय का चूर्ण, आधा चम्मच सौंठ का चूर्ण, 1 चम्मच शहद, तीनों को मिलाकर सेवन करने से भी हिचकी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है। प्याज के रस में शहद मिलाकर चाटने से हिचकी बंद हो जाती है। पानी में 4 बूंद अमृतधारा या 2 बूंद अर्क पुदीना डालकर सेवन करने से भी हिचकी समाप्त हो जाती है। नाक में 2 बूंद प्याज का रस डालने से भी हिचकी रुक जाती है। गन्ना चूसना या गन्ने का रस पीने से भी हिचकी बंद हो जाती है। आधा चम्मच आधा चम्मच हिंगावष्टक चूर्ण ताज़े पानी में लेने से हिचकी शांत हो जाती है। दही की लस्सी या छाछ पीने से भी हिचकी दूर हो जाती है। लाल या सफ़ेद इलायची के दाने मुख में रखकर चूसने से हिचकी बंद हो जाती है। तुलसी का रस 1 चम्मच और शहद का 1 चम्मच दोनों को मिलाकर सेवन करने से भी हिचकी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचता है। दोस्तों अब जानते हैं इसकी प्राकृतिक चिकित्सा किस प्रकार फ़ायदेमंद होती है हिचकी को रोकने के लिए। दोस्तों जैसा कि डायग्राम में बताया है, आपको पानी गर्म करके रोगी को पिलाना है। गले पर मीली गीली मिट्टी का लेप करना है। दोस्तों जैसे यहाँ पर डायग्राम में बता रखा है, ऐसे ही आपको गीली मिट्टी का लेप करना है। आपको गीली चिकनी मिट्टी ले लेनी है, उसका थोड़ा थोड़ा सा आपको गले पर लेप कर लेना है। ऐसा करने से दोस्तों आपकी जो हिचकी है वो पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। ये दोस्तों सबसे अच्छी नेचुरल treatment होता है। किसी भी रोग को दोस्तों सिर्फ मिट्टी के सहारे, गीली मिट्टी के सहारे ही उस रोग को दूर किया जाए। पेट पर गीली मिट्टी का लेप करने से ऊपर से पट्टी बांध ले तो भी दोस्तों आपको फ़ायदा मिलता है। कटी स्नान यानी कि दोस्तों आपको कमर तक का स्नान करता है। करते समय 10 मिनट तक पेट पे धीरे धीरे पेट पानी की मालिश करनी है। ऐसा करने से भी दोस्तों आपको हिचकी की प्रॉब्लम हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। चलिए दोस्तों जानते हैं प्राकृतिक चिकित्सा के बाद किस प्रकार homeopathic चिकित्सा आपके लिए फ़ायदेमंद रहती है हिचकी को दूर करने के लिए। खान पान के बाद हिचकी, खट्टी डकार आने के साथ हिचकी और गले में कुछ अटक आने के बाद हिचकी, इन सभी लक्षणों में इग्नोसिया का सेवन करें। हिचकी आने पर पेट में भारीपन, जलन, बेचैनी आदि सभी लक्षणों में कॉकिनेला का इस्तेमाल करें। निरंतर हिचकी आने पर कॉलीब्रोम का इस्तेमाल करें। पेट में वायु, गैस या किसी अन्य व्याधि के कारण हिचकी आने पर पल्सटेली का इस्तेमाल करें। पल्सटेला होता है जो दोस्तों आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद दवाई है, इसका इस्तेमाल करें। कुछ खाने के बाद डकारे और हिचकी, पानी पीने के बाद हिचकी, इन सभी लक्षणों में फास्फोरस का इस्तेमाल करें। तेज हिचकी, संपूर्ण शरीर में कंपन, बार बार हिचकी आना, वमन की इच्छा होना, इन कंडीशनों में बेलाडोना का इस्तेमाल करें। यदि बार बार हिचकी तथा पेट में गैस की शिकायत होती है तो आपको रेटानिया का इस्तेमाल करना है। रुक रुक कर हिचकी आने पर एमोन म्यूर देना है। हिलने डुलने पर हिचकी बंद बंद बढ़ जाए और खांसी, बेचैनी, दम घुटे, अफरा आदि सभी लक्षणों में कॉर्बेज का इस्तेमाल करें। लगातार हिचकी, प्यास और जी मिचलाना आदि सभी लक्षणों में स्टेफेसेग्रिया का इस्तेमाल करें। हिचकी के कारण डायफ्राम में सिकुड़न, खान पान की कमी, पेट में दर्द, ठंडा पानी पीने में हिचकी प्रारंभ हो जाए, ऐसे लक्षणों में नक्स वोमिका का इस्तेमाल करें। ऐसा फोर्टिडा टू या थ्री हिचकी के लिए प्रसिद्ध दवा है। इसका प्रयोग हर प्रकार के हिचकी में किया जाता है। दोस्तों यहाँ पर मैंने बहुत सारी मेडिसिनों को बताया है, जैसे कि Ignatia, Cochlina, Kali brom, Pulsatilla, phosphorus, belladonna, Ratanhia, Ammon mur, Corbage, Staphysagria, Nux vomica, asafoetida two या एसाफोर्टिडा थ्री। इसका इस्तेमाल आप कैसे भी कर सकते हो। आपको अपने चिकित्सक से परामर्श लेकर इसका इस्तेमाल करना है, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद हो सकता है। चलिए दोस्तों अब जानते हैं हम चुंबकीय चिकित्सा किस प्रकार हेल्पफुल रहती है हिचकी के रोग को दूर करने के लिए। दोस्तों अगर आप हिचकी से ज़्यादा ही परेशान हो तो आपको हिचकी आते ही चुंबक द्वारा प्रभावित जल चम्मच में गले में डालकर पीना चाहिए। ऐसा करने से दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। दोस्तों आपको गिलास दिख रहा हो, उसके नीचे एक चुंबक रखिए और ऊपर एक चुंबक चुंबक रखिए। ऐसा करने से दोस्तों आपको जो प्रभावित जल होगा उसका सेवन करने से हिचकी तुरंत ही रुक जाएगी। हथेली के मूल और कलाई के बीच में दोनों चुंबक का उत्तरी ध्रुव पाँच मिनट तक लगाने से हिचकी दूर हो जाती है। गर्दन के पीछे दोनों तरफ तथा पीठ के जोड़ से कुछ ऊपर चुंबक का दक्षिण ध्रुव लगाने से भी हिचकी दूर हो जाती है। गर्दन पर चुंबक द्वारा प्रभावित तेल की मालिश करने से भी हिचकी रोग दूर हो जाता है।
चलिए दोस्तों, अब जानते हैं इसकी allopathic चिकित्सा किस प्रकार फ़ायदेमंद है। जिंटेल, रोटेक, डाइजीन और किस्प्रो, इसका परामर्श ले इसका दोस्तों आपको परामर्श लेकर ही इस्तेमाल करना है। आप जिनटेक का जिंटेल का इस्तेमाल कर सकते हो, रूटेक का इस्तेमाल, डाइजीन का और किस्प्रो का इस्तेमाल आप कर सकते हो, जो भी आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी आप उसका इस्तेमाल करें, आपके लिए फ़ायदेमंद है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं स्मरण शक्ति की क्षीणता, यानी कि स्मरण शक्ति जिनको कम हो जाती है, जिनकी Memory Loss हो जाती है या फिर मेमोरी की प्रॉब्लम जिनको होती है या फिर किसी चीज़ों को वो याद नहीं रख पाते हैं, उसके हम किस प्रकार रोग के लक्षण होते हैं, कौन से रोग की उत्पत्ति होती है, किन कारणों से रोग उत्पन्न होता है, कौन कौन सी चिकित्सा कर सकते हैं, किस प्रकार इसका समाधान किया जाएगा, यह सब दोस्तों हम इस वीडियो में जानेंगे। चलिए दोस्तों, बताता हूँ मैं आपको स्मरण शक्ति की क्षीणता में रोग की उत्पत्ति कैसे होती है। जो लोग अत्यधिक मानसिक परिश्रम करते हैं पर उन्हीं की स्मरण शक्ति की कमी होती है। इसके अलावा मानसिक थकान, पाचन संस्थान की खराबी, शारीरिक कमजोरी, मानसिक शक्ति की क्षीणता, म्यादी बुखार यानी कि निमोनिया, जन्म के समय मस्तिष्क की व्याधि, लंबी बीमारियां, इन सभी में दोस्तों स्मरण शक्ति क्षीण हो जाती है। कई बार शरीर में खून आने की कमी के कारण याददाश्त कमजोर हो जाती है। चलिए दोस्तों, जानते हैं हम इस रोग के लक्षण क्या हैं। स्मरण शक्ति के क्षीण होते ही व्यक्ति हर एक बात जल्दी ही बड़ी जल्दी भूल जाता है। याद करने पर उसे सोची गई बात, कही गई बात याद नहीं आती। वह पढ़ी लिखी बात मनन करके पश्चात उसके बाद भूल जाता है। परिचित व्यक्ति की पहचान उसके दिमाग से उतर जाती है। दोस्तों, ऐसी कंडीशन अगर किसी को है तो उसके लिए घरेलू उपाय मैं आपको बता रहा हूँ, इनको अपनाकर उसकी याददाश्त को बढ़ाया जा सकता है। खरबूजे की गिरी को घी में भून लें, पाँच पाँच ग्राम सुबह शाम भोजन के बाद चबाकर खाने से याददाश्त बहुत अच्छी बढ़ जाती है। सोयाबीन की का दूध पीने और सोयाबीन को गेहूं के आटे में डालकर पकौड़े के साथ खाने से भी दोस्तों बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। गर्मी के मौसम में पेठे की मिठाई पानी खाने से क्षीण स्मरण शक्ति ठीक हो जाती है। आधा लीटर गाय के कच्चे दोहरासन दूध के साथ मिलाकर फीका हो जाए तब तक उसको पीना है। ऐसा करके दोस्तों आप अपनी स्मरण शक्ति को बढ़ा सकते हो। आठ दस खजूर प्रतिदिन दूध में औटाकर पीने से भी स्मरण शक्ति सही हो जाती है। दो चम्मच मुलैठी का चूर्ण दूध में डालकर कुछ दिनों तक सेवन करने से भी दोस्तों आपकी मेमोरी बढ़ती है। पीपल के पेड़ की थोड़ी सी छाल सुखा लें, फिर दोस्तों आपको दो चम्मच शहद या पानी के साथ सेवन करने से उसको पहले पीस लें। दोस्तों पीपल की छाल जो आपने सुखाई है उसको पीस लें और फिर आपको दो चम्मच चूर्ण शहद या पानी के साथ सेवन करने से आपको जो मेमोरी होगी बहुत ज़्यादा तीव्र हो जाएगी, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। रोज़ सुबह निहार मुँह को दो आंवले या मुरब्बा खाएं, मगर ऊपर से पानी या दूध का प्रयोग ना करें। माथे, कनपटी, खोपड़ी और पैरों के तलवों पर गाय की घी की मालिश करें और फिर आपको दोस्तों दस मिनट तक रोजाना ये करना है। दो चम्मच पके आम का रस, एक चम्मच अदरक का रस, एक चम्मच तुलसी के पत्तों का रस, इन सभी को मिलाकर थोड़े थोड़े शहद के साथ प्रयोग करने से आपको बहुत ज़्यादा फायदा पहुंचता है। बेल का मुरब्बा पंद्रह दिनों तक खाने से आपकी स्मरण शक्ति तीव्र हो जाती है।
बादाम की ठंडाई पीने से भी स्मरण शक्ति बनी रहती है। पिस्ता तथा तेल तिल की बर्फ़ी खाने से भी मस्तिष्क की कमजोरी दूर होती है। एक चम्मच सौंफ पीसकर शहद में मिलाकर सुबह शाम चाटने से भी आपको फ़ायदा पहुंचता है। प्रतिदिन दो अंजीर चबाकर खाने से भी स्मरण शक्ति तेज हो जाती है। और दोस्तों इसमें चार ग्राम दालचीनी का चूर्ण पान ताज़े पानी के साथ सेवन करने से भी दोस्तों आपको फ़ायदा होता है। बीस ग्राम कद्दू जो पका हुआ है बिना भुने आपको नित्य रूप से खाना है। प्रतिदिन एक कप की मात्रा में चुकंदर का रस पिएं। हरे गेहूं की बाली का रस प्रतिदिन एक चम्मच की मात्रा में सेवन करने से आपका जो दिमाग है वो तीव्र हो जाएगा। पीपल की चार पाँच गूलर फल का प्रयोग आप नित्य रूप से करें, ये स्मरण शक्ति को वृद्धि करते हैं। लीची का रस दो चम्मच, पपीते का रस आधा कप, आम का रस आधा कप और फालसे का रस दो चम्मच, इन सभी को मिलाकर सेवन करने से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। दोस्तों यहाँ पर जो डायग्राम है उसमें बादाम की ठंडाई स्मरण शक्ति को वृद्धि करती है। दोस्तों अगर आप बादाम की गिरी का इस्तेमाल करते हो, बादाम की ठंडाई बनाकर आप इस्तेमाल करते हो तो आपकी जो मेमोरी है वो बढ़ जाएगी। चलिए दोस्तों अब जानते हैं इसकी होम्योपैथिक चिकित्सा आप किस प्रकार कर सकते हो। होम्योपैथिक चिकित्सा से क्या फ़ायदा होता है आपको। स्मरण शक्ति का कम होना, पास रखी वस्तुओं का भूल जाना, यहाँ तक कि अपना नाम तक याद न रखना, इन सभी स्थितियों में क्लोरियम क्लोरिनम का इस्तेमाल करें, यह आपके लिए फ़ायदेमंद है। स्मरण शक्ति को धीरे धीरे बढ़ाने वाली दवा थायराइडिन थ्री, थायराइडिन सिक्स और थायराइडिन थर्टी का इस्तेमाल करना आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद हो सकता है। व्यक्ति के दिमाग से सब कुछ निकल जाए, स्मरण शक्ति की स्थायी क्षीणता या काम में मन ना लगे, ऐसी कंडीशन में एनाकार्डियम का इस्तेमाल करना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हमेशा व्याकुलता तथा बार बार किसी बात को भूल जाने की स्थिति में मैग्नीशियम म्यूर सिक्स का इस्तेमाल करें। घर के बाहर जाने पर किसी चीज़ को बार बार भूल जाना, इसके लिए कैपियम कैपिकम थ्री का इस्तेमाल आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद है। अधिक मानसिक परिश्रम करने वाले करने के कारण स्मृति दुर्बलता होने पर नक्स वोमिका सिक्स का इस्तेमाल करना फ़ायदेमंद रहता है। दोस्तों मैंने यहाँ पर बहुत सारी मेडिसिन है जैसे कि क्लोरिनम, थायराइडिन थ्री, सिक्स और thirty, Anacardium, magnesia mur, capsicum और वोमिका सिक्स। इनका दोस्तों आप किसी भी मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हो, जो भी आपको अच्छी लगे आप अपने डॉक्टर से पूछ लें, वो भी जो आपको परामर्श दें, आप उनका इस्तेमाल करके आप अपने स्मरण शक्ति को बढ़ा सकते हो। दोस्तों यहाँ पे बायोमेट्रिक चिकित्सा के बारे में मैं आपको बताता हूँ। बायोमेट्रिक चिकित्सा दोस्तों जो बायोमेट्रिक मतलब कि दोस्तों जो लैब के अंदर बनाई जाती हैं वो बायोमेट्रिक चिकित्सा होती हैं। ये दवाएं मिलाकर देने से दोस्तों याददाश्त की कमजोरी दूर हो जाती है। आपको साइलिसिया लेना है twelve X, natrum mur three X, magnesia phos three X, Kali phos three X और कैलिकेरिया सल्फ थ्री एक्स और कैलिकोरिया फ्लोर थ्री एक्स। याद करने पर जो याद ना आए, अत्यधिक भुलक्कड़पन, पढ़ने लिखने तथा दिमाग में काम लेने की इच्छा ना हो, सुस्ती निर्णय लेने में असमर्थ हो आदि सभी लक्षणों में मैग्नीशियम फॉस सिक्स एक्स और ट्वेल्व एक्स का इस्तेमाल करें। चलिए दोस्तों अब जानते हैं इसकी allopathic चिकित्सा। स्मरण शक्ति की कमी दूर होने के लिए ये दवाई ली जा सकती है। दोस्तों आप किसी भी फूड का इस्तेमाल कर सकते हो।
फोर्ट सिरप का इस्तेमाल करें, माइक्रोडोल फोर्ट का इस्तेमाल करें, न्यूट्रिपल सिरप का इस्तेमाल करें और ब्रेंटो टैबलेट का इस्तेमाल करने से दोस्तों आपके दिमाग की ताकत है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, आपकी समझ शक्ति इतनी तीव्र हो जाएगी कि आप पुरानी से पुरानी बात को भी याद रख सकोगे। दोस्तों ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद मेडिसिन होती है, आप किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हो जो भी आप अपने डॉक्टर आपको बताए। किसी भी दवाई का इस्तेमाल आपको अपने डॉक्टर से परामर्श लेकर ही करना है। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमारी वीडियो को लाइक कर दें। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और bell icon को दबाएं ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। दोस्तों ये मेरा हेल्थ का चैनल है, यहाँ पर मैं सभी प्रकार की हेल्थ मेडिसिन जो भी आपके दोस्तों स्वास्थ्य के लिए अच्छी रहती हैं वो सब चीज़ें मैं लाता हूँ। इसलिए दोस्तों आप हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और bell icon को दबाएँ। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आप सभी को नमस्कार।